नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है ग्यारह कंट्रीज़ जो कि Promoted Countries हैं। मार्केट के अंदर इसकी काफ़ी डिमांड रहती है इन कंट्रीज़ के। तो इनमें से ये दो कंट्रीज़ मैं अभी जो डिस्कस करूँगा तो उसका बहुत टाइम से वेट था हमारे कंसल्टेंटों को भी और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि वो वेट कर रहे थे कि ये कब अपने वीज़ाज़ ओपन करेंगी। एक तो साइप्रस था, एक माल्टा। तो इन दो कंट्रीज़ के जो स्टूडेंट वीज़ा है अभी ओपन हो चुके हैं। अगर आपने इन दो कंट्रीज़ में अप्लाई करना है तो अभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो मैं ग्यारह कंट्रीज़ डिस्कस करने जा रहा हूँ ये Promoted कंट्री हैं। इसको हर एक कंसल्टेंट, हर एक पर्सन प्रमोट करता है, क्योंकि इन कंट्रीज़ में हंड्रेड परसेंट एडमिशन आता है। फिर बता दूं, आपकी प्रोफाइल कैसी भी है, कुछ भी है, वहाँ से हंड्रेड परसेंट एडमिशन आता है इन जो मैं ग्यारह कंट्रीज़ डिस्कस करूँगा। तो इनमें हम जैसे कंसल्टेंटों को काफ़ी बेनिफिट रहता है, लेकिन स्टूडेंट को कुछ नहीं बेनिफिट होता। बट प्रमोशन इसकी इतनी है तो बच्चा अगर सोया पड़ा है या जाग रहा है तो वो वही कहता है कि मैंने इन कंट्रीज़ में ही जाना है। बट इन कंट्रीज़ में है कुछ नहीं है, सिर्फ टाइम वेस्ट है, पैसा वेस्ट है। बट आपका जो क्रेज है, जो आप डेस्परेट रहते हैं, वो सिर्फ आपका फुलफ़िल हो सकता है इन कंट्रीज़ में अगर आपने जाना है। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं फैक्ट बताकर ही भेजूं, क्योंकि जिस भी बच्चे ने जाना है इन कंट्रीज़ में भी तो साढ़े तीन लाख से स्टार्ट हो गए और चार चार साढ़े साढ़े चार पाँच पाँच लाख रुपया लग जाता है। तो ये साढ़े तीन या तीन लाख या चार लाख या पाँच लाख रुपया ये एक छोटी अमाउंट नहीं है, क्योंकि हर एक पर्सन ने इतनी अमाउंट को कोई लोन लेकर जाना है तो कहीं से किसी ने मांग के ले जाना है, किसी ने बेचारे ने अपनी सेविंग की होती है। तो जिस बच्चे ने जाना होता है उसकी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि मैं वहाँ जाके सेटल हूँ, मैं पैसे कमाऊँ, अपने घर को भेजूँ और, और हमारी प्रोस्पेरिटी हो। पर ऐसा होता नहीं है और बच्चा और जैसे और सारी कॉम्प्लिकेशंस में फंस जाता है। तो इनमें मतलब जाने का रीज़न ये है कि जब आप बहुत ज़्यादा डेस्परेट रहते हैं, आपका वीज़ा बार बार रिफ्यूज़ होता है और आपके कंसल्टेंट के पास कोई ऑप्शंस नहीं होता, तो वो इन कंट्रीज़ में आपको भेजने की कोशिश करता है। अगर आपने इन कंट्रीज़ में जाना भी है, ये मैं ग्यारह कंट्रीज़ जो डिस्कस करूंगा, तो Crown Immigration भी आपकी हेल्प कर सकती है, लेकिन बताऊंगा ट्रुथ और सबसे कम पैसे लूँगा जितने बाकी कंसल्टेंट इन कंट्रीज़ को प्रमोट करते हैं।
तो कंट्रीज़ कहाँ से स्टार्ट करते हैं? माल्टा से। तो माल्टा ये शेंगन कंट्री है, एक इसको छोड़ के बाकी कोई भी शेंगन नहीं है। तो इसको छोड़ के बाकी सारी बेचारी दुखी कंट्रीज़ हैं। आप भी दुखी स्टूडेंट तो कंट्री भी दुखी हैं। तो माल्टा का जो अभी इनटेक है ओपन हो चुका है, यहाँ पर हर दूसरे महीने हर महीने इनटेक रहता है। अभी कोविड के बाद अभी खुला है, यहाँ पर अभी मेजोरिटी ऑफ एप्लीकेशंस पड़ेंगी माल्टा के अंदर। फिर मैंने बता दिया यहाँ पर हर एक बच्चे को एडमिशन मिलता है, वीज़ा नहीं मिलता है। वीज़ा के लिए they are very selective. Malta वाले को अभी पूरा नॉलेज आ चुका है, माल्टा एम्बेसी को, माल्टा वालों को, कि यहाँ पर हमारे पास मेजोरिटी ऑफ एप्लीकेशंस क्यों पड़ती है, क्यों पड़ती है, क्योंकि एडमिशन ईजी है बस। एडमिशन के बाद उन्होंने फ़ीस मंगानी है या ड्राफ्ट बना लो या वीज़ा के बाद पैसे दे दो, ऐसी ही गेमें चलती हैं। अगर वीज़ा आ गया तब भी कंसल्टेंट को बेनिफिट है, वीज़ा नहीं भी आया तब भी कंसल्टेंट को बेनिफिट है, तो नुकसान आपको है। माल्टा में एप्लीकेशन डालने से पहले आपने हज़ार बारी सोचना है, ऐसे नहीं डाल देनी है, क्योंकि माल्टा एम्बेसी भी हर एक बच्चे की इंटरव्यू लेती हैं। अभी मेजोरिटी ऑफ एप्लीकेशन माल्टा में पड़ेंगी, क्योंकि शेंगन की यही एक ऐसी प्रमोटेड कंट्री है, यहाँ पे मेजोरिटी ऑफ एप्लीकेशंस पड़ती हैं। और अभी क्या होगा कि जहाँ की किसी की कहीं की भी एलिजिबिलिटी नहीं, चल माल्टा चल माल्टा, सेल लग गई, माल्टा माल्टा माल्टा, ऐसा होगा। तो साइप्रस साइप्रस का भी अभी ओपन हो चुका है। साइप्रस गवर्नमेंट को भी अभी अकल आ चुकी है। साइप्रस गवर्नमेंट पहले क्या थी कि वहाँ पर कोई भी एडमिशन की रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी। अभी हर एक कॉलेज ने फोर्टी फोर्टी सीट्स हर एक डिप्लोमा में की हुई हैं। अभी चालीस से ज़्यादा स्टूडेंट नहीं भर्ती कर सकते हैं। आई एल टी एस जहाँ आपकी इंटरव्यू लेंगे तब आपका वीज़ा ग्रांट करेंगे। और ये साइप्रस में majority of application fake document लगाकर लोग डालते हैं। और अभी साइप्रस गवर्नमेंट को भी इसका पता चल चुका है कि चाहे वो आपकी बैंक स्टेटमेंट है, चाहे आपकी पीसीसी है, चाहे आपकी एकेडमिक डॉक्यूमेंट है। तो साइप्रस में भी जाना है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। सबसे कम और सबसे बढ़िया सर्विस मिलेगी, ट्रुथ बताकर भेजेंगे, है नहीं कुछ भी, टापू है छोटा सा, तो वहाँ से आगे निकलना it is impossible from Cyprus. But लोग ट्राइयाँ मारते हैं, असाइलम डालते हैं, फिर अपनी येलो स्लिपें बनाते हैं, रोमानियन लड़कियों से मैरिज करवा के यहाँ वहाँ से फिर सर्बिया फ्लाई करते हैं, कभी तुर्की फ्लाई करते हैं, फिर वहाँ से इलीगल क्रॉसिंग करने की कोशिश करते हैं, ऐसे ड्रामे चलते हैं। तो फ़ायदा कुछ नहीं है। मेजोरिटी ऑफ लोग की वापस आते हैं, लोगों को यही बताते हैं कि पाथवे है जी साइप्रस से आपको वहाँ भेजेंगे। साइप्रस में भी जाना है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। तो सिंगापुर सिंगापुर ऑलरेडी ओपन हो चुका है। सिंगापुर की अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, चाहे थ्री प्लस नाइन है, सिक्स प्लस सिक्स है, बट कोई भी पाथवे या कोई भी वर्किंग वहाँ पे अलाउ नहीं है। ड्यूरिंग स्टडी स्टूडेंट को वर्किंग अलाउ नहीं है। आइदर वो साइप्रस है या सिंगापुर है, बट वहाँ पे वो आपको इंटर्नशिप मिलती है। अगर सिक्स मंथ का कोर्स है, सिक्स मंथ की इंटर्नशिप है, थ्री प्लस नाइन की इंटर्नशिप मिल सकती है। लेकिन उसके बाद हंड्रेड परसेंट सिंगापुर में कोई भी सेटलमेंट पॉलिसी नहीं है, ना ही कोई वहाँ से पाथवे है, वापस आना पड़ेगा। This is a fact, समझने की कोशिश करें। तो इसके बाद हमारे पास Mauritius है। Mauritius भी ऑलरेडी दो महीने हो चुके हैं, ओपन हो चुका है। Mauritius में दसवीं वाला भी, प्लस टू वाला भी एलिजिबल है, जिसका कहीं पर नहीं बन रहा, पैंतीस साल की एज है, उसको भी हम Mauritius भेज सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो अगर आपने Mauritius जाना है तो हम Mauritius में भी आपकी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन Mauritius में भी लोग यही कहते हैं कि आपको यहाँ से हम फ्रांस भेजेंगे, शेंगन भेजेंगे या यूके भेजेंगे, लेकिन it is impossible. African continent है, छोटा सा आइलैंड है, तो कुछ भी पॉसिबिलिटी नहीं है, जॉब जूब कुछ नहीं है वहाँ पर। अगर होगी भी वहाँ भी Mauritius रुपी चलता है, दस पंद्रह हज़ार से ज़्यादा नहीं कमा पाएंगे, अगर मिलती भी पहले मिलनी नहीं है। तो दुबई भी है, अगर आपने दुबई में भी स्टडी करने के लिए जाना है तो हमारी जो फ़ीस है सब कंसल्टेंटों से कम है, जो हमारे पास वहाँ पे कॉलेज है, पैंतालीस सौ यू एस डॉलर की फ़ीस है सिर्फ। तो दुबई में भी आपको भेज सकते हैं। और ये तो पूरी जॉब वाली कंट्री है, यहाँ तो है ही जॉब के ऊपर सर्वाइवल सारा, तो यहाँ पर जॉब मिलने के काफ़ी चांसेस हैं। तो यहाँ पर आप जितनी मर्जी टाइम पर स्टे कर सकते हैं, पर सेटलमेंट की कोई भी पॉलिसीज़ नहीं है। इसी तरीके से हमारे पास रशिया है। रशिया का भी ऑलरेडी स्टूडेंट वीज़ा ओपन हो चुका है। तो रशिया में अगर आप स्टूडेंट वीज़ा पर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट वीज़ा है विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो इसका भी बजट तीन साढ़े तीन लाख रुपए का साल की फ़ीस, टिकट, एम्बेसी फीसेस, सर्विस चार्जेस डाल के, और वीज़ा के बाद ही चार पैसे लगते हैं। तो यहाँ पर भी जाना है तो आपको भेज सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि रशिया के बहुत सारे बॉर्डर शेंगन कंट्रीज़ के साथ लगते हैं तो यहाँ से आप इलीगली बॉर्डर क्रॉस करके वहाँ से आप शेंगन चले जाएंगे, इम्पॉसिबल है। ट्राइयाँ मार सकते हैं, कुछ कंट्रीज़ के वीज़ाज़ वहाँ से मिल सकते हैं, लेकिन फिर मैंने बता दिया हमारी किसी भी कंट्री की कोई भी कमिटमेंट नहीं रहेगी कि हम आपको आगे भेजेंगे, तो आपको हम रशिया में भी भेज सकते हैं। तो यूक्रेन, तो ये अभी सब कंट्रीज़ बनती तो लोगों ने लोगों को यूक्रेन बहुत भेजा है, ये बताकर कि शेंगन कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है, यहाँ से बस में ट्रेन में चले जाओ आप शेंगन कंट्रीज़ में, बिल्कुल गलत है। अगर आपने फिर भी यूक्रेन जाना है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। कोई जॉब नहीं है वहाँ पे, लैंग्वेज की बड़ी प्रॉब्लम है, कोई भी आप बॉर्डर क्रॉस करके कहीं नहीं जा सकते हैं, कहीं पर भी जाना है वीज़ा लेकर जाना पड़ेगा, सोच समझ कर जाना है, बहुत सारी डेपुटेशन भी है, डिपोर्ट भी बहुत होते हैं बच्चे। फिर भी यूक्रेन जाना चाहते हैं तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। इसी तरीके से मोल्डोवा कंट्री है जो कि यूक्रेन के साथ में लगी हुई है, रोमानिया के साथ में लगी हुई है। अगर मोल्डोवा का स्टूडेंट वीज़ा चाहते हैं तो वो भी आपको मिल सकता है, लेकिन बहुत ही छोटी सी कंट्री है, कुछ भी नहीं है वहाँ पर, सिर्फ क्रेज़ ही है, जो आपकी डेस्परेशन हैगी है वो ही फुलफ़िल हो सकती है, लेकिन होना कुछ नहीं है। लेकिन वहाँ पर भी जाना है तो Crown Immigration सच्चाई बताकर भेजेगी।
और सबसे बढ़िया सर्विस देगी, जितनी भी ये मैंने कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करा हूँ। इसी तरीके से फिर टर्की है, टर्की का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है तो वो भी आपको विदाउट एनी प्रॉब्लम मिल सकता है। तो साथ में नॉर्थ साइप्रस है जिसको हम छोटी टर्की कहते हैं, तो उसमें भी अगर आपने जाना है तो उसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है विदाउट एनी प्रॉब्लम। इसी तरीके से चाइना है स्टूडेंट वीज़ा, वो भी ओपन हो चुका है। अगर आपने चाइना में अपने मैंडरिन लैंग्वेज जिसको हम चाइनीज़ लैंग्वेज कहते हैं, या वहाँ से किसी भी टाइप की डिग्री, डिप्लोमा, चाहे बैचलर मास्टर करनी है तो वहाँ पर भी हम आपको भेज सकते हैं। फिर बता दिया, ये जितनी छोटी छोटी कंट्री हैं उनको अवॉइड करें, जिनकी जो कंट्री में पॉपुलेशन है एरिया वाइज बड़ी है उनमें फिर आप कुछ सोच सकते हैं जाने के लिए। तो ये मैंने 11 कंट्री डिस्कस की हैं। अगर इन 11 कंट्रीज़ में आप एज ए स्टूडेंट जाना चाहते हैं या यहाँ का कोई टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है, लेकिन कोई भी सेटलमेंट पॉलिसी नहीं है, टोटल रिस्क रहेगा। वहाँ पर जॉब्स की बड़ी प्रॉब्लम है, लैंग्वेज की बड़ी प्रॉब्लम है। फिर भी आपने जाना है तो हम आपको सच्चाई बताकर भेजेंगे कि दिस इज़ द ट्रुथ। तो आपकी हम <clears throat> बाकी कंसल्टेंटों से बिल्कुल कम जो हमारी फीसेज रहेंगी जेन्युइन रहेंगी। तो आपकी अगर कोई भी क्वेरी है related to in these 11 countries तो आप इमीडिएटली Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration आपकी 100% हेल्प कर सकता है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.